नमस्कार मित्रों, टीचर्स एकेडमी से मैं हूं अम्बरीश शुक्ल। pgt के लिए एक मॉडल पेपर है ये। 150 प्रश्न हैं जिसके 100 प्रश्नों की चर्चा पहले की जाएगी। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला है, निश्चित तौर पर इससे संबंधित वीडियो आ सक वीडियो में जो भी प्रश्न हम लोग चर्चा के अंतर्गत लाएंगे वो प्रश्न आ सकते हैं, इसलिए पूरे प्रश्नोत्तर श्रृंखला को आप ध्यान से सुनिएगा, साथ ही साथ देखकर भी समझने का प्रयास करिएगा। सबसे पहला प्रश्न इसमें आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम है। तो अपभ्रंश की जो उत्तरकालीन अवस्था है वो क्या हो सकती है? जानते हैं कि संस्कृत से पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से होता है अवहट्ट। तो अपभ्रंश के उत्तरकालीन मतलब बाद में, अर्थात इसका सही उत्तर क्या होगा? अवहट्ट होगा। सिंधी भाषा का जन्म किस अपभ्रंश से हुआ है? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो ब्राचड़ अपभ्रंश से किसका जन्म हुआ है? सिंधी का जन्म हुआ है। सौरसेनी, अर्धमागधी और मागधी से इसका जन्म नहीं हुआ है। ठीक है, चलिए तीसरा प्रश्न, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने साहित्यिक अपभ्रंश को किस नाम से पुकारा है? तो प्रश्न लगभग परीक्षाओं में पूछा जाता है और सबसे पहले ही इन्होंने जो है साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी के नाम दिया था। रामचंद्र शुक्ल ने भी कहा, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भी कहा है, लेकिन सबसे पहले गुलेरी जी ने ही कहा था। निम्नलिखित में कौन सी रचना अपभ्रंश भाषा की नहीं है? तो अपभ्रंश भाषा की रचना नहीं है आपको पहचानना है। और देखिए, पौमचरु, भविष्यत कहा, पाहुण दोहा, ये आदिकाल की रचना है, जबकि जो चित्रावली है उस्मान की, ये प्रेमाख्यान काव्य परंपरा की है और ये अपभ्रंश की रचना नहीं है। संविधान के किस अनुच्छेद में संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी और देवनागरी लिपि को मान्यता दी गई है? तो इसका जो सही उत्तर होगा तीन सौ तिरालीस, आप जानते हैं तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक ही चर्चा की गई, जिसमें तीन सौ तिरालीस में ही इस बात को स्वीकार किया गया है। निम्नलिखित में से मानक हिंदी का आदर्श एवं मानक क्षेत्र है। तो जो इसका मानक क्षेत्र है वो क्या है? आप जानते हैं मेरठ है, जहां खड़ी बोली का प्रमुख क्षेत्र है। निम्नलिखित में कौन अवधी भाषा का कवि नहीं है? तो सात नंबर के प्रश्न में आपको ढूंढना है कि अवधी भाषा का कवि नहीं है। जायसी, उस्मान और कुतुबन तीनों प्रेमाख्यानक काव्य के हैं, इसलिए अवधी के हैं। नंददास जी ब्रज भाषा के कवि हैं, इसलिए सात का डी। डॉक्टर ग्रियर्सन ने किस भाषा को अंतर्वेदी का नाम दिया है? तो आज ही एक वीडियो था जिसमें मैंने बताया था किसको, अंतर्वेदी को ब्रज भाषा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये क्या है, अंदर की जो वेदना है उसको परिभाषित करने के लिए सामने आती है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी और उर्दू के बीच की सरल भाषा कहलाती है। हिंदी और उर्दू के बीच की जो सरल भाषा है उसको हम किस नाम से जानते हैं? हिंदुस्तानी के नाम से जानते हैं। दक्षिणी राजस्थानी की प्रतिनिधि प्रतिनिधि बोली कौन सी है? तो दक्षिणी राजस्थानी की जो प्रतिनिधि बोली है वो कौन सी है? मालवी है। आप जानते हैं मामा मेवा लेकर जयपुर गए, कुमला के जयपुरी की चार बोलियां हैं। निम्नलिखित में पश्चिमी हिंदी की कौन सी बोली नहीं है? तो ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर सही होगा। आप जानते हैं कि अवधी बघेली और छत्तीसगढ़ी ये पूर्वी हिंदी की है और इसमें पश्चिमी हिंदी पूछा है। अपभ्रंश एवं ब्रज भाषा के योग से कौन सी भाषा बनती है? तो अपभ्रंश और ब्रज भाषा, देखिए जो ब्रज भाषा होती है बहुत प्रेम और उल्लास की भाषा होती है, इसलिए अगर ये अपभ्रंश के साथ जोड़ती है तो निश्चित तौर पर किसका जन्म देगी? पिंगल को जन्म देगी। और अगर इसी में ब्रज भाषा के बदले राजस्थानी जुड़ जाती तो डिंगल का जन्म हो जाता। निम्न में कौन सी भाषा जो है हड़ौती बोली का क्षेत्र नहीं है? तो हड़ौती बोली का क्षेत्र आपको ढूंढना है, तो हड़ौती का जो क्षेत्र है वो धौलपुर नहीं है। तो आप मुझे बताइएगा कि हड़ौती का दूसरा नाम क्या है। कौरवी का संबंध किस उपभाषा से है? तो यह प्रश्न अच्छा है और आपको बताना है। तो कौरवी का जो दूसरा नाम है खड़ी बोली, और किससे जन्म ली है? ये पश्चिमी हिंदी से जन्म ली है। देवनागरी लिपि का विकास किस प्राचीन लिपि से हुआ है? तो देवनागरी का लिपि जो है वो उसका विकास आप सब जानते ही हैं किससे हुआ है। जी हाँ, एकदम सही उत्तर है, हुआ है कुटिल लिपि से। उच्छिष्ट शब्द का सही संधि विच्छेद होगा, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, तो सही जवाब इसका होगा उतधन शिष्ट बराबर उच्छिष्ट, आपका ये व्यंजन संधि। निम्नलिखित व्यंजन संधि का उदाहरण नहीं है, तो इसमें नहीं ढूंढना है, तो पुरस्कार जो है पुरः धनकार, ये विसर्ग संधि का उदाहरण है। निम्नलिखित में कौन सा पद बहुव्रीहि समास का उदाहरण है? तो बहुव्रीहि पद का जो सही उदाहरण होगा वो कौन होगा? मुरारी। कौन सा शब्द अभि उपसर्ग से निर्मित नहीं है? तो अभि शब्द से निर्मित शब्द नहीं है ढूंढना है। तो जो आपका 19 नंबर का प्रश्न है, देखिए अभि में शाप, अभिशाप, अभिभाषण, अभिमान, अभिन्नता, अभिन्नता कोई शब्द ही नहीं होता है, इसलिए इसमें अभि का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय रहित शब्द हैं, तो प्रत्यय रहित शब्द आपको ढूंढना है, तो सही उत्तर होगा किताब। किताब में कोई भी प्रत्यय नहीं लगा है।
निम्नलिखित संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। इसमें संयुक्त वाक्य आपको ढूंढना है तो देखते हैं, जो मनुष्य विद्वान होता है उसका सभी सम्मान करते हैं, जो परिश्रम करता है वही आगे बढ़ता है। मैं कश्मीर गया था और वहां से फल ले आया। आप जानते हैं कि जो संयुक्त वाक्य होते हैं उसको जोड़ने के लिए संयोजक अवयवों का प्रयोग किया जाता है और वो केवल एक ही वाक्य में हमको दिखता है और जिसमें लगा है, तो ये संयोजक अवयव है। मैं कश्मीर गया था और वहां से फल ले आया, इसलिए ये सही होगा। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो 22 नंबर का प्रश्न है और बहुत अच्छा प्रश्न है। इसका जो सही जवाब होगा होगा संन्यास। निम्नलिखित में कौन सा शब्द अशुद्ध है? 23 नंबर में आपको अशुद्ध शब्द ढूंढना है तो पूजनीय जो है आपका गलत है, पूजनीय होता है, पूजनीय नहीं होता है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? 24 नंबर का प्रश्न ढूंढना है तो इसमें शुद्ध आपका लिखा है लघु उत्तर। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम उक्तिवाक्य किस आचार्य की है? 25 नंबर का प्रश्न है। तो रमणीय कौन होते हैं? जगन्नाथ की जो मूर्ति है, जो मंदिर है, वो रमणीय होगी। इस तरह से आपको याद कर लेना है। रमणीय पदार्थ के जब कहेगा तो पंडित नाथ जगन्नाथ होंगे। आचार्य दंडी ने काव्य हेतु किसे माना है? 26 नंबर का प्रश्न है। तो किसको मानेंगे? जो प्रतिभा, शास्त्र ज्ञान और अभ्यास। डंडा मार मार की क्या कराई जाती है? प्रतिभा। डंडा मार की जो है शास्त्र ज्ञान और अभ्यास कराया जाता है, इसलिए दंडी और डंडा को एक समझ के आप इसको याद कर लेंगे। कौन से आचार्य ने चतुर्वर्ग की प्राप्ति के लिए काव्य प्रयोजन का को माना है? तो 27 नंबर का प्रश्न है, भामह ने क्या माना? चतुर्वर्ग की प्राप्त चतुर्वर्ग की प्राप्ति के लिए काव्य को प्रयोजन माना है। चलिए अगला प्रश्न लेता हूं, 28 नंबर प्रश्न। जिस काव्य में केवल किसी एक घटना या अनुभूति का सरस वर्णन हो वह कहलाता है। तो ये आपका 28 नंबर का प्रश्न है और 28 का जो सही उत्तर होगा वो आपका होगा खंड काव्य। एक घटना का जब चर्चा की जाती है तो खंड काव्य होता है और जिसमें बहुत सारी घटनाएं बहुत सारे पाठों के अंतर्गत होती हैं उसको हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं महाकाव्य। परंतु यहाँ पर खंड काव्य होगा। भारतीय काव्यशास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ है, बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है और वो कौन सा है? 29 नंबर का प्रश्न है नाट्यशास्त्र। भरत मुनि के द्वारा रचित है नाट्यशास्त्र, सबसे प्राचीन ग्रंथ है। काव्य आत्मा की संकलनात्मक अनुभूति है जिसका संबंध विश्लेषण विकल्प विज्ञान से नहीं, प्रेम से ही प्रेम रचनात्मक ज्ञान धारा है। 30 नंबर का प्रश्न है, सही उत्तर आपका होगा जी हाँ, जयशंकर प्रसाद।
काव्य शोभाकारान धर्मान अलंकार प्रचक्षते, काव्य के शोभा कारक धर्म अलंकार कहलाते हैं। किसकी परिभाषा है? कई बार प्रश्न पूछा गया है। इकतीस नंबर का है और इसका सही उत्तर होगा दंडी। ध्वन्यालोक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो बत्तीस नंबर का प्रश्न है और ये टीका है जो आनंदवर्धन इसके रचयिता हैं। ध्वन्यालोक लोचन टीका अभिनवगुप्त ने लिखा और जो ध्वन्यालोक स्वयं ग्रंथ लिखा है वो लिखा है किसने? आनंदवर्धन ने, अर्थात बी सही है। रसगंगाधर ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो रसगंगाधर के जो रचयिता हैं वो रस किसके सर से गिरता रहता है? जगन्नाथ के। निम्नलिखित में कौन सा वक्रोक्ति का भेद नहीं है? चौंतीस नंबर का प्रश्न है, शब्द वक्रता नहीं है, वर्ण विन्यास प्रबंध और पद ये सब वक्रता के सिद्धांत हैं। किस आचार्य ने शब्दालंकारों को अधम काव्य अर्थालंकारों को मध्यम काव्य तथा गुणीभूत व्यंग को ध्वनि काव्य के को क्रमशः उत्तम और उत्तोत्तम कहा है? तो ये जो है मम्मट जी हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। निम्नलिखित में से डॉक्टर नगेंद्र का ग्रंथ कौन सा है? तो नगेंद्र का कौन सा ग्रंथ है ये आपको देखना है। तो रस सिद्धांत किसका है? नगेंद्र का है। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। ध्वनि के विविध प्रकार निम्न से कौन से हैं? तो इसमें प्रकार ढूंढना है सही। और सैंतीस नंबर का जो प्रश्न है वो होगा ए, वस्तु, अलंकार और रस। अभिनव गुप्त का रस निष्पत्ति विषयक मत कहलाता है। अड़तीस नंबर का प्रश्न है और उसका जो सही उत्तर होगा वो होगा अभिव्यक्तिवाद। आश्रय की वे सूक्ष्म मानसिक क्रियाएं जो स्वयं उत्पन्न होती हैं, चाहने पर भी रोकने नहीं जा सकती हैं, तो रोकी नहीं जा सकती हैं, वह क्या कहलाती हैं? तो उनतालीस नंबर का प्रश्न है और इसका जो सही जवाब होगा सात्विक। भावात्मक साधारणीकरणम की उक्त परिभाषा किसकी है? तो ये सही परिभाषा किसने दिया था? भट्ट नायक ने, क्योंकि सबसे पहले जो साधारणीकरण की बात आती है वो नायक के यहाँ आती है, भट्ट नायक के यहाँ। चित्त तुरंग न्याय की अवधारणा का उपयोग किस आचार्य ने रस निष्पत्ति की व्याख्या में किया है? तो किसने किया है चित्त तुरंग न्याय की? वो है आचार्य शंकुक।
बयालीस नंबर का प्रश्न लेते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार साधारणीकरण किसका होता है? कई बारी परीक्षाओं में प्रश्न पूछा गया है। तो बयालीस नंबर का प्रश्न है और इसका सही उत्तर क्या होगा? जी हाँ, इसका सही उत्तर होगा आलंबन धर्म का साधारणीकरण होता है और ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो तिरालीस नंबर का सी। हिमाद्रि तुंग सिंह से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती उपयुक्त पंक्तियों के जो रचनाकार यहाँ पर पूछा गया है। तिरालीस नंबर का प्रश्न है, तो जो सही उत्तर होगा तिरालीस का वो होगा वीर रस। आश्रय की वो कौन सी चेष्टाएं हैं जिसमें हृदयगत भावों की सूचना प्राप्त हो, क्या कहलाती है? तो सही उत्तर होगा चौवालीस का जो होगा वो होगा बी, अनुभाव। तू दयाल दीन हो, तू दानी हो, भिखारी हो, प्रसिद्ध पता की तू पाप पुंज हारी, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? तो इसमें भक्ति रस है, क्योंकि क्या किया गया है, भगवान की स्तुति की गई है। सौंदर्य अलंकार उक्त किस आचार्य की है? सौंदर्य ही क्या है? अलंकार है। तो ये वामन का कथन है। किसका कथन है? वामन का। रूप्यक किस ग्रंथ के रचयिता हैं? तो रूप्यक किसके हैं? अलंकार सर्वस्व। मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है अलंकार सर्वस्व। निम्नलिखित में उपमा अलंकार किस पंक्ति में है? तो उपमा अलंकार आपको ढूंढना है अड़तालीस नंबर के प्रश्न में। तो अड़तालीस का जो है, हंसने लगे तब हरि आहा पूर्णेन्दु सा मुख खिला गया, खिल गया। तो यहाँ जो सी सा लगा है ये किसका द्योतन कर रहा है? उपमा का, इसलिए डी होगा। असुअन जल सींची सींची प्रेम बोली बोई, अब ते बोली फैल गई आणद फल होई। इसमें अलंकार, अलंकार वाले जितने प्रश्न होते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए उनचास नंबर का जो प्रश्न है यह भी उतना ही महत्वपूर्ण है। तो जो उसमें अलंकार होगा उनचास नंबर के प्रश्न में रूपक अलंकार। आरोप जहां किया जाता है वहां रूपक होता है। जहां प्रशंसा के बहाने निंदा की जाए अथवा निंदा के बहाने प्रशंसा की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? तो यह भी प्रश्नोत्तर है बहुत महत्वपूर्ण। वो क्या है? व्याज स्तुति है। किस अलंकार में वाच्यार्थ, गौण और व्यंग्यार्थ की प्रधानता होती है? यह भी अच्छा प्रश्न है। तो इक्यावन का सी जो होगा अन्योक्ति अलंकार। नीकी पे फीकी लगे बिन अवसर की बात, जैसे वर्णित युद्ध में नहीं सिंगार सुहात। बावन नंबर का प्रश्न है, इसका जो सही जवाब होगा वो सी होगा, उदाहरण।
निम्न में से विभावना अलंकार किस पंक्ति में है? तो विभावना का मतलब विशिष्ट भावना होता है, करण कारक, करण के बिना जो कारक होता है वो कौन सा है? तो तिरपन नंबर का प्रश्न है और इसमें देखते हैं तो इसमें ये बी है, मुनि वापस जिनमें दुख लहई ते नरेश बिनु पावक दहई। तो तिरपन नंबर का जो सही उत्तर था वो आपका था बी। चलिए चौवन नंबर के प्रश्न को देखते हैं। चौवन नंबर के प्रश्न में क्या है? तो चौवन में है कंकन किंकिन नुपुर ध्वनि सुनि कहत लखन मन। तब इसमें क्या पूछा है कि छंद बताइए। तो चौवन नंबर के जो प्रश्न है, अच्छा तिरपन नंबर का जो प्रश्न है इसमें क्या ढूंढना है? तो तिरपन नंबर के प्रश्न में आपको ढूंढना था, इसका बी सही होगा। और इसमें क्या ढूंढना था? अलंकार। तो इसमें था मुनि तापस जिनमें दुख लही ते नरेश बिन पावक दहई। चौवन नंबर के प्रश्न पे रुख अख्तियार करते हैं। कंकन किंकिन में छंद बताना है। तो चौवन नंबर का जो सही उत्तर होगा वो होगा सी, अर्थात चौपाई। किस छंद के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं और तेरह मात्राओं पर यति होती है? पचपन नंबर का प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है और वो होती है रोला में। यल कुटियर कामरिया पर राजसिंहपुर के तजिरारो, इसमें क्या पूछा है? छंद पूछा है। तो छप्पन नंबर का जो सही उत्तर होगा वो छप्पन का डी अर्थात सवैया। इकतीस या इसके अधिक वर्णों के चरण वाला छंद कहलाता है। सत्तावन नंबर का प्रश्न है, उसका सही उत्तर होगा कवित्व। इस तन का दीवा करो बाती मेल जीव, लोही सोची तेल ज्यों तुम देखो पीव। तो ये अच्छा प्रश्न है, अट्ठावन नंबर का प्रश्न है और इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका सी। तो अट्ठावन नंबर का सी दोहा। चिरजीव जोरी जुरे, इसमें क्या पूछा है? कौन सा भेद मिलता है? उनसठ नंबर का प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा शब्दी व्यंजना। कविता और छंद में घनिष्ठ संबंध है। कविता हमारे प्राणों का संगीत है, छंद हृदय का कंपन। किसका कथन है? तो कथन तो आपको याद ही होने चाहिए। बहरहाल ये कथन किसका है? डी, अर्थात सुमित्रानंदन पंत का है। छंदशास्त्र ग्रंथ के रचयिता हैं, तो छंदशास्त्र ग्रंथ के जो रचयिता हैं उनका नाम इसमें पूछा है और वो आपके होंगे सी, पिंगल। तो इनको पिंगलाचार्य या पिंगल ऋषि के नाम से जाना जाता है। भारतीय काव्यशास्त्र के अनुकरण शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मिलता है। तो सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ मिलता है? जी हाँ, नाट्यशास्त्र में। गुरु शिष्य परंपरा का सही अनुक्रम छांटिए। तिरसठ नंबर प्रश्न है, तो इसमें क्रम छांटना है और तिरसठ का जो सही होगा प्लेटो, अरस्तु, फिर सिकंदर। निम्नलिखित में से प्लेटो की रचना नहीं है, तो प्लेटो की रचना कौन सी नहीं है? चौसठ नंबर का प्रश्न एक है पेरीपोइतिकेस। आपके यहाँ बहरहाल जो साहित्य है वो केवल इंडियन है, पाश्चात्य काव्यशास्त्र आपके पाठ्यक्रम में नहीं, अच्छी बात है। अरस्तु का काव्यालोचना ग्रंथ कौन सा है? पैंसठ नंबर का प्रश्न है, इनका काव्यालोचना संबंधित प्रश्न पूछा गया है और उसका सही उत्तर होगा आपका ए, पोरिपोइतिकेस। ट्रेजेडी का लेखक हमारे विवेक को नष्ट कर हमारी वासनाओं को जागृत करता है। अब ये कथन पूछा है किसका है, तो ये है सी का, अर्थात किसका है? प्लेटो का। अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत में अनुकरण का आशय है। सड़सठ नंबर का प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है और इसका सही उत्तर होगा पुनः सर्जन। काव्य को प्रकृति के अनुकृत किसने माना है? ये उससे भी अच्छा प्रश्न है, इसने माना है अरस्तु ने। चित्रकला अथवा किसी अन्य कलाकार की तरह कवि की अनुकर्ता है, कथन है, किसका कथन है? उनहत्तर का सी, अरस्तु का। निम्नलिखित दार्शनिकों के विचार कौन सा असंगत है? सत्तर नंबर प्रश्न में आपको असंगत ढूंढना है। प्लेटो बौद्धिक आनंद को स्वीकार करते हैं, केंद्रीयता को नहीं। तो इसमें अगर हम देखें जो सबसे सही उत्तर दिल रहा है हमको वो सी है। क्रोंचे कविता सौंदर्य के माध्यम से तात्कालिक आनंदोदेक के लिए भावों को द्वरित करती हैं। तो ये तो था आपका सत्तर नंबर का प्रश्न। अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत में किसकी उपेक्षा मिलती है? इकहत्तर नंबर का प्रश्न है और उसका जो सही जवाब होगा इकहत्तर का बी, अर्थात कवि की आलोचना की। आई रिचर्ड्स की पुस्तक प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म का अर्थ कौन सा प्रकार नहीं है? बहत्तर नंबर का प्रश्न है, सही जवाब ढूंढना है और वो सही जवाब है डी, अर्थात कला। टी एस इलियट ने असंवैधानिक काव्य सिद्धांत का प्रतिपादन अपने किस निबंध में किया है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये किया है ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट में। टी एस इलियट ने काव्य में कवि व्यक्तित्व के स्थान पर स्थापित किया, किसको स्थापित किया? जी हाँ, परंपरा और इतिहास बोध को। तो चौंतीस का क्या सही है? ए। चौहत्तर का वर्डवर्थ ने काव्य का प्रतिपादन माना है। तो आज का ये आखिरी प्रश्न है और इसका सही जवाब होगा जनसाधारण के जीवन और प्रकृति को। तो मित्रों ये पचहत्तर प्रश्न हैं, बाकी जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको लेकर हम जल्दी ही प्रस्तुत होंगे। अगर आप TGT PGT Hindi की तैयारी ऑनलाइन माध्यम से करना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना विषय लिखकर भेज दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेंगी। साथ ही साथ जो फ्री ऑफ कास्ट कोर्स नहीं है, जो पेड कोर्सेज हैं, वो आपको आसानी से मिल जाया करेगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।